नमस्कार विद्यार्थियों, स्वागत है आपका कक्षा 11 की कृषि विज्ञान की क्लास में, एग्रीकल्चर की क्लास में। हमने पिछली क्लास में कृषि विज्ञान, भारतीय कृषि जो थी उसके बारे में, उसके महत्व के बारे में थोड़ा सा डिस्कस किया था। शाखाओं के बारे में हमने पढ़ा था, परिभाषा के बारे में हमने डिस्कस किया था और आज हम पढ़ेंगे भारतीय कृषि का निम्नलिखित महत्व है। तो यहाँ पर नंबर एक है मानसून पर आधारित खेती। क्या? मानसून पर आधारित खेती। भारत में अधिकांश क्षेत्र में भूमिगत जल स्तर या तो कम है या जल खारा है, जो सभी फसलों के लिए उपयुक्त नहीं है। दूसरा पॉइंट क्या कह रहे हैं कि चूंकि भारत में वर्ष में छः माह दक्षिणी पश्चिमी मानसून की हवाएं चलती हैं, जिससे भारत के अधिकांश क्षेत्रों में जून माह से अक्टूबर माह तक वर्षा होती है। कुछ क्षेत्रों में दिसंबर जनवरी माह से भी माह में भी वर्षा होती है। इसलिए भारत के अधिकांश किसान वर्षा आधारित कृषि कार्य करते हैं। यानी कि हमारा जो पॉइंट है वो कहना चाह रहा है कि भारत में क्या है, वर्ष में छः माह दक्षिणी मानसून की हवा चलती है, दक्षिणी पश्चिमी मानसून की, जिसमें के अधिकांश क्षेत्र ऐसे हैं जिनमें जून माह में भी वर्षा होती है, अक्टूबर में भी होती है, कुछ में दिसंबर जनवरी में भी होती है। तो इसीलिए हमारे भारत में जो खेती होती है वो किस प्रकार की खेती होती है, वो एक कृषि आधारित खेती होती है। नोट्स इसके फिर से कह रहा हूँ अपलोड हो चुके हैं टेलीग्राम चैनल पर, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से इसके नोट्स को देख लो, लिख लो, पढ़ लो। दूसरा, चैनल को SCBRIBE करके वीडियो को लाइक कर दो। आपका ना आप कहते हो क्लास नहीं लेता हूँ, मैं क्लास लेता हूँ, फिर आपका क्लास में जवाब नहीं होता है। तो जितना आप ज़्यादा क्लास में एक्टिव रहेंगे आपको पढ़ने में भी मज़ा आएगा, प्लस आपको अच्छा समझ में भी आएगा। तीसरा पॉइंट क्या कह रहा है हमारा यहाँ पर कि अधिकांश क्षेत्रों में भूमिगत व अधिकांश क्षेत्रों में भूमिगत व सतही सिंचाई स्रोत भी मानसून के वर्षा से परिपूर्ण होते हैं। यानी कि सतही सिंचाई क्या होती है, जैसे हम कुएं हो गए, बावड़ी हो गई, तालाब हो गए, ये सभी किससे परिपूर्ण होते हैं, वर्षा से। तो मानसून की वर्षा से वो भी किस पर निर्भर होते हैं, वर्षा पर निर्भर होते हैं, जिससे वो परिपूर्ण होते हैं, जिन्हें हम सतही सी-, सतही सिंचाई के स्रोत कहते हैं। छाले आ रखे हैं, फिर भी क्लास ले रहा हूँ तो थोड़ा सा बोलने में दिक्कत हो सकती है, तो आप एडजस्ट कीजिएगा। तीसरा पॉइंट, अगला चौथा पॉइंट सॉरी, अतः वर्षा की अनियमितता, अतः वर्षा की अनियमितता या कमी से खेती पर विपरीत असर पड़ता है। फसल की बुआई से लेकर फ़सल की बुआई से लेकर उपज प्राप्ति तक सभी कार्य प्रभावित होते हैं, जबकि अच्छा वर्षा होने पर पैदावार अच्छी हो जाती है। यानी कि वर्षा की अनियमितता रही या फिर उसकी कमी रही या कभी कभी क्या होता है, वर्षा नहीं आई तो हम खेती पर क्या होगा, इससे विपरीत असर पड़ेगा, सिंचाई नहीं कर पाएँगे। तो फ़सल की बुआई से लेकर उपज प्राप्ति तक सभी कार्य क्या हो जाएँगे, प्रभावित हो जाएँगे। जबकि अच्छी वर्षा होगी तो हमें पैदावार भी अच्छी प्राप्त होगी। अब देखिए, दूसरा है अधिकांश जनसंख्या कृषि पर निर्भर। क्या है? अधिकांश जनसंख्या कृषि पर निर्भर। कैसे? देखिए, भारत में सत्तर प्रतिशत लोग कृषि करते हैं, ठीक है। इससे जहाँ एक और रोज़गार के पर्याप्त अवसर मिलते हैं, ठीक है सर। लेकिन अकाल पड़ने पर वह फ़सल खराब होने पर खाद्यान्न संकट उत्पन्न हो जाता है। क्या होता है कि हमारी जो सेवेंटी प्रतिशत सत्तर प्रतिशत पॉपुलेशन है, वो क्या करती है, खेती पर निर्भर होती है। इससे जो लोग कृषक होते हैं, उनको एक रोज़गार का अवसर मिल जाता है। लेकिन ऐसी समस्या आ जाती है जब अकाल पड़ जाता है या फ़सल खराब हो जाती है तो हमारे जो खाद्यान्न होते हैं, खाद्यान्न फ़सल जितने भी होते हैं, उन सब पर क्या हो जाता है, एक संकट उत्पन्न हो जाता है। अगला देखिए तीसरा, परंपरागत तकनीकी। परंपरागत तकनीकी में क्या है कि भारत में किसान परंपरागत खेती करते हैं, यानी कि हमारी जो खेती हो रही है वो परंपरा से चलती आ रही है पुराने समय से। तो किसानों को खेती का कार्य विरासत में मिलता है। हमारे जो पूर्वज करते आ रहे हैं तो वो सभी हमें किससे मिल रहा है, विरासत से मिल रहा है, ज़मीन भी विरासत में मिली है हमें। तो जिससे अनुभव व कौशल से परिपूर्ण होता है, लेकिन नवीन तकनीकी का उससे ज़्यादा ज्ञान नहीं होता है। पुराना जो हमें पूर्वजों से मिल रहा था, विरासत में मिल रहा, वो तो हमें सब पता है, लेकिन हम नवीन तकनीकी का ज्ञान न होने के कारण उसका उपयोग नहीं कर पाते हैं। अगला पॉइंट क्या कह रहा है हमारा कि जिससे उत्पादन ज़्यादा बढ़ाने का प्रयास वह नहीं कर पाता है और अब वह कुछ मात्रा में उन्नत तकनीक, बीज खाद, कृषि यंत्रों का प्रयोग करके खेती में सुधार कर रहा है। लेकिन अभी जो पीढ़ी चल रही है वो क्या कर रही है कि जो नवीन टेक्निक्स आ रही हैं, तकनीकी जिसे कहते हैं, बीज खाद का प्रयोग कर रहा है, कृषि यंत्रों का प्रयोग कर रहा है, जिससे क्या हो रहा है, खेती में सुधार हो रहा है और हमारे उत्पादन में भी क्या हो रही है, बढ़ोतरी हो रही है। अगला चौथा टॉपिक है वो है खाद्यान्न फसलों की अधिकता। कैसे? तो भारत में या भारत के किसान अपनी आवश्यकता को देखकर खेती में फसलों का चयन करते हैं, यानी कि हमारे भारत में जो खेती होती है वो आवश्यकता अनुसार खेती होती है। जैसे हमें ज़रूरत है गेहूं की तो गेहूं की खेती अधिकतर होगी, मक्के की ज़रूरत है तो मक्के की अधिक होगी, इस प्रकार से उसे खाद्यान्न की प्राथमिक आवश्यकता रहती है। उसे खाद्यान्न की यानी कि जितने भी खाने वाली फसलें हैं जिनसे खाद्यान्न हम प्रत्येक व्यक्ति खा रहा है, तो उन उस प्रकार की फसलों को क्या करता है किसान सबसे ज़्यादा उगाता है।
फिर दूसरा पॉइंट क्या कहना चाह रहे हैं कि इसीलिए किसान अनाज वाली फ़सलें ज़्यादा मात्रा में बोता है, दलहन, तिलहन व अन्य रोकड़ फ़सलें कम बोता है, जिससे उसे रोकड़ आमदनी जो आय प्राप्त होती है वो कम प्राप्त होती है। पांचवा हमारा पॉइंट है कि रोज़गार का प्रमुख साधन। तो रोज़गार के रोज़गार के प्रमुख साधन में, रोज़गार के प्रमुख साधन में यहाँ पर भारत में कृषि आधारित खाद्यान्न आधारित उद्योग रोज़गार के प्रमुख साधन है। यानी कि कृषि आधारित उद्योग हो गए और रोज़गार आधारित उद्योग हो गए, ये प्रमुख साधन है रोज़गार के। लेकिन अधिकांश जनसंख्या खेती पर निर्भर होने के कारण बाढ़ या फ़सल खराब होने से, अकाल बाढ़ या फ़सल खराब होने पर लोगों को बड़े स्तर पर रोज़गार प्रभावित होते हैं। यदि वर्षा अधिक होगी या फिर बाढ़ हो जाएगी या फिर अकाल पड़ जाएगा, बाढ़ हो जाएगी, फ़सल खराब हो जाएगी, तो ये तीन कारक जब होंगे तो इस प्रकार से ये जब समस्या हमारे पास आएगी तो हमारे पास रोज़गार के जो अवसर होंगे वो भी हमारे क्या होंगे, प्रभावित होंगे। ठीक है सर, यहाँ तक समझ गए। अगला पॉइंट देखते हैं छः, जो कि कह रहा है कि भारत में सत्तर प्रतिशत लोगों से प्राप्त, भारत के सत्तर प्रतिशत लोगों से प्राप्ति कृषि उपज व्यापार के कृषि व्यापार से प्राप्त विभिन्न प्रकार के कर के रूप में से सरकार को आय प्राप्त होती है। यदि कभी फ़सलें खराब होती हैं तो राष्ट्रीय आय भी प्रभावित होती है। यानी कि जो हम खेती कर रहे हैं उसी से हमारी जो सरकार है उसको व्यापार में, उससे व्यापार हो रहा है और उसी से उस, उनको भी रोज़गार हो रहा है। लेकिन कभी कभार फ़सलें खराब हो जाएँगी तो हमारी जो नेशनल इकोनॉमी है, राष्ट्रीय आय जो है वो उससे प्रभावित होगी। सातवां क्या कह रहा है कि डेयरी उत्पादन के लिए कच्चा माल। अब देखिए यहाँ पर थोड़ा सा समझते हैं कि भारत के अधिकांश किसान खेती के साथ साथ क्या करते हैं, पशुपालन करते हैं, जिससे प्राप्त दूध ही डेयरी उद्योग का आधार है। किसान अपने खेत पर पशुओं के लिए चारा तैयार करता है तथा फ़सल अवशेष को भी पशु चारे के रूप में प्रयोग करता है। कहना ये चाह रहा है कि पॉइंट कि भारत में किसान क्या करते हैं कि खेती के साथ साथ पशु का पालन भी करते हैं, जिसे पशुपालन कहते हैं। तो पशुपालन के द्वारा वो क्या करते हैं, डेयरी उद्योग करते हैं। डेयरी उद्योग के द्वारा किसान अपने खेत पर क्या करता है कि पशुओं के साथ साथ चारा तैयार करता है, यानी कि फसल उत्पादन भी करता है। अब देखिए अगला पॉइंट, यहाँ पर अगला पॉइंट है कि खाद्यान्न उपलब्धता।
खाद्यान्न उपलब्धता। तो खाद्यान्न उपलब्धता में यहाँ पर हम देखते हैं कि भारत की जनसंख्या वर्तमान में 125 करोड़ है। इतनी बड़ी जनसंख्या को भोजन प्रदान करने के लिए बहुत बड़ी मात्रा में खाद्यान्न की आवश्यकता होती है। तो इसीलिए हमारे यहाँ खेती की उपज द्वारा अधिकांश किसान क्या करते हैं कि गेहूँ, जौ, चावल, मक्का, बाजरा, ज्वार इत्यादि अनाज की पूर्ति देश को कर देता है। लेकिन हरित क्रांति के द्वारा हमारे देश में खाद्यान्न की उपलब्धता कई गुना बढ़ गई है, जिससे खाद्यान्न की उपलब्धता के मामले में देश आत्मनिर्भर हो गया है। कि किस प्रकार से हो गया है? आत्मनिर्भर हो गया है तथा भारत में खाद्यान्न का निर्यात भी करता है। अब अगला नौवां पॉइंट है कि क्या कह रहा है वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल। तो यहाँ पर इसको समझते हैं। ये क्या कहना चाह रहा है कि यहाँ पर क्या होता है कि भारत में कपास जूट का उत्पादन बहुतायत से होता है, यानी कि अधिक मात्रा में होता है, अतः वस्त्र उद्योग के लिए भी पर्याप्त कच्चा माल देश के किसान उत्पादित कर देते हैं। अगला पॉइंट है पशु चारा उपलब्धता। ये क्या कह रहे हैं कि किसान द्वारा उत्पादित फसलों के अवशेष को सूखे चारे के रूप में किसान संग्रहित करता है, साथ ही खेत में हरे चारे को उगाकर पशुओं को उपलब्ध कराता है, जिससे देश में पशुपालन, डेयरी व डेयरी उद्योगों का विकास तेजी से हो रहा है। अगला पॉइंट हमारा कहना चाह रहा है कि कृषि आधारित उद्योगों के लिए कच्चा माल। तो भारत में दलहन, तिलहन व वस्त्र, डेयरी, जूट उद्योगों के लिए कच्चा माल खेती से ही प्राप्त होता है। मूंग, उड़द, चना, मसूर इत्यादि का उत्पादन दाल उद्योगों को कच्चे माल प्रदान करता है। इसी तरह से तिल, मूंगफली, सरसों के उत्पादन से क्या हो रहा है कि खाद्य तेल जितने भी हैं, खाद्य तेल उद्योग चलते हैं। अब आता है बेरोजगारी की समस्या का समाधान। भारत में अच्छे मानसून से पर्याप्त वर्षा होने पर कृषि उत्पादन भी अच्छा होता है, जिससे बेरोजगारों को रोजगार के अवसर प्राप्त हो जाते हैं। तेरह पॉइंट कह रहा है कि विदेशों व्यापार व निर्यात, विदेशों से व्यापार व निर्यात। इसमें क्या है कि हमारे देश में फल, सब्जी, पुष्प, अनाज व तिलहन के प्रसंस्करण के पश्चात उनका निर्यात किया जाता है, जिससे भारत के, भारत को काफ़ी विदेशी मुद्राएँ प्राप्त होती हैं। ठीक है, इसमें ज़्यादा ऐसा समझाने जैसा कुछ भी नहीं है, तो आपको भी इतनी टेंशन नहीं लेनी है। तो अब आता है अगला, जब किसी देश के देश के आर्थिक विकास के योगदान चौदह पॉइंट बात कर रहे हैं, तो जब किसी देश का कृषि उत्पादन बढ़ता है तो घरेलू बाजार में तथा विदेशी व्यापार में उसका लेन देन होता है, जिससे सरकार को प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष कर काफ़ी मात्रा में प्राप्त होता है। भारत में कृषि व कृषि आधारित उद्योगों से हमें आर्थिक विकास में उत्तरोत्तर वृद्धि हुई है। तो ये था हमारा भारतीय कृषि में या फिर भारतीय कृषि का इतिहास।
तो इस प्रकार से हमारे यहाँ इम्पोर्टेंस है खेती की। आप आपको मैंने पूरा टॉपिक क्लियर कर दिया, समझा दिया, मैंने आपको सिखा दिया। तो आई होप आज की क्लास आपको बेहतर लगी हो, अच्छी लगी हो। इसके नोट्स अपलोड कर दिए हैं। अगले भी जैसे अगली क्लास आएगी तो अगली क्लास के नोट्स भी आपको मिल जाएंगे। हम मिलते हैं किसी नई वीडियो के माध्यम से, नई क्लास के माध्यम से। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।